तो दोस्तों इन दोनों फोन का में स्पीड टेस्ट करने वाला हूँ अगर आप कोई इंता फोन देख रहे हैं जो फास्ट हो तो इस वीडियो के लाष्ट तक आपको पता चल जाएगा कि कौन सा फोन आपको बाय करना चाहिए और कौन सा फोन बैली फोर मनी हो सकता है आपके लिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन दोनों का स्पीड टेस्ट सु लेट्स स्टार्ट नाओ तो चलिए अब करते हैं इनका स्पीड टेस्ट मोटो एच फार्टी न्यू वर्सस इन्फिनेक्स ग्टी टैन प्रो दौनों को ओन कर लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं मोटो एच फार्टी न्यू थोड़ा सा ज्यादा टाइम ले रहा है बूट अप टाइम जबक दिव वर्क करता है दोनों का इन दोनों की चिपसेट की अगर मैं बात करूँ तो मीडिये टेक ड्यामेंज एटी 70-30 आपको मिलता है मोटो एच फार्टी न्यू में इन्फिनिक्स ग्टी 10 प्रो में मिलता है मीडिये टेक ड्यामेंज एटी 50 और यह दोनों जो हैं 35,000 है थोड़ा सा जादा है और यहां पर आप CPU और GPU के भी स्कोर देख सकते हैं इन दोनों के चलिए अब हम Geekbench टेस्ट कर लेते हैं इन दोनों का कितना आता है ओके तो यह आप देख सकते हैं Geekbench अभी लोड हो रहा है थोड़ा सा टाइम लेगा यहां पर आप देख सकते ह में Moto H40 New में 1030 है जबकि Single Core में ही GT10 Pro में 1095 है थोड़ा सा फर्क है Multicore की बात करूं में तो 2500 आपको मिलता है Moto H40 New में जबकि GT10 Pro में 3150 में मिलता है थोड़ा सा जो है Multicore में भी ज्यादा है GT10 Pro चलिए अब CPU ठोटलिंग टेस्ट करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं टे Moto H40 New की और average performance 210,000,000 है जबकि Infinix GT10 Pro की 313,000,000 है max performance और average performance 220,000,000 है अब आप लगा सकते हैं अंदाजा ओके और CPU throttle की बात करूं तो 62% हुआ है Infinix GT10 Pro में जबकि 74% हुआ Moto H40 New में LPDDR4X की RAM आपको मिल जाएगी दोनों में UFS 2.2 मिलेगा Moto H40 New में जबकि UFS 3.1 आपको मिल जाएगा Infinix GT10 Pro में इनकी आप read and write speed देख सकते हैं read speed की मैं बात करूं Moto H40 New की तो इसमें है 0.94 GB per second और write speed 859 MB per second है GT10 Pro में 0.91 GB per second है और write speed 348 MB per second है page 30 नहीं यहाँ पर थोड़ असा आगे है चलिए application open करके देखते हैं speed test करते हैं background में अभी कुछ भी कोई भी application running नहीं है तो चलिए हम एप open करके देखते हैं सब्सक्राइब सेटिंग से स्टार्ट करेंगे तो यह आप देख सकते हैं setting open किया है तो लग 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 दोनों ने same time पर open करके दिया है कोई ज्यादा फर्क यहां पर नहीं दिखा है चलिए अब हम और दूसरी application देखते हैं तो यहां पर play store को open करते हैं यह आप देख सकते हैं तो play store में भी दोनों ही एकदम same time पर open करके दिया है कोई भी difference नहीं है चलिए chrome open करके देखते हैं तो chrome पर click किया और यह आप देख सकते हैं दोनों ने same time पर open करके दिखाया है कोई भी difference में नहीं है तो अब हम next application open करके देखते हैं तो यह आप देख सकते हैं YouTube open किया है और जो सबसे पहले open करके दिया है व ट्विटर एक्स ओपन करके देखते हैं पहले ट्विटर ही हुआ करता था और यहां पर आप देख सकते हैं दोनों ने सेम टाइम पर ही ओपन किया है कोई खास फर्क नहीं है ओके चलिए अब हम और नेक्स अप्लिकेशन देखते हैं फ्लिप कार्ट तो भाई फ्लिप कार्ट जो है वो सबसे पहले लोड करा था जीटी टैन प्रो ने बाकी एच फर्टी नहीं ने भी कर दिया था वैसे कोई ज्यादा डिफ्रेंस नहीं यतना बड़ा ओके तो चलिए अब करेंगे गेम्स बगेरा ओके तो गेम्स टेंपल रन हमने कर दिया है और यहां पर देख सकते हैं आप लोड हो रहा है दोनों में दोनों सेम टाइम पर ही कर रहा है वैसे तो थोड़ा सा आगे है गीटी टैन प्रो और एच फर्टी नहीं थोड़ा सा मुझे पीछे लग रह पर यहां पर फिर भी आ गया थिए थोड़ा जीड़ा देख सकते हैं चली अब एक्स्ट गेम उपन करके देखने जो कि है एंगरी तो यहां पर देख सकते हैं दोनों गेम्स लोड हो रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर तो मुझे से लग रहा है ठीक है दोनोंने सेम टाइम पर किया है इस game को अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी दोनों में load हो रहा है दोनों में load हो रहा है और यहाँ पर h14 ने थोड़ा सा मुझे लगता है fast कर दिया था जबकि fast तो नहीं similar ही कहूंगा मैं चलिए अब next करते हैं game तो यहाँ पर free fire max है और चलिए इसको कर तो यहाँ पर अभी लोड़ हो रहा है यह दोनों game और अभी आप देख सकते हैं कोई खास फर्क नहीं है बाई कोई खासफ сть्षॉटे नहीं इन और रोग करते हैं और यह आप देख सकते हैं और यह लग रहा है तो यहाँ पर फास्ट ह। अभी भी उसको लोड कर रहा है तो फास्ट है यहाँ पर gd10 pro चलिए अब next देखते हैं तो next हम करते हैं call of duty जो की है यहाँ पर थोड़ा सा hard game है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह मुझे लगता है लोड करके दे दिया है gd10 pro ने जबकि moto h14 रह जाता है तो चलिए अब next open करते हैं जो की है वाई bgmi ठीक है बहुत लोग खेलते हैं यह आप देख सकते हैं gd10 pro ने मुझे लगता है कर दिया है यह आप देख सकते हैं gd10 pro ने कर दिया है चलिए बात करते हैं result की की वाई कौन सा phone buy करना चाहिए कौन सा phone fast है तो अगर मैं बात करूं application की तो कहूंगा कि यह winner है और वो winner है तो application में दौनों similar है और बात करूं अगर मैं games की तो games में जैसा कि आपने देखा games जो है वो ज़्यादा जो fast open किये हैं वो infinix gd10 pro ने करें जब भी हाँ कुछ game एक दो game जो थे वो motor age 14 ने fast open कर दिये थे लेकिन जो सबसे ज़्यादा fast किये थे वो infinix gd10 pro ने करें जो कि आपने देखाई है तो मैं कहूंगा कहीं ने कहीं जो fast open करने में winner है वो है infinix gd10 pro speed इसकी अच्छी है आप अगर चाहें तो इसको why कर सकते हैं अगर आप moto h40 new buy करना चाहें तो कर सकते हैं ये भी एच्छाप होना है लेकिन infinix gd10 pro जो है वो winner है तो इस वीडियो को यहीं पर end करते हैं मैं मैं तो आपसे नेक्स वीडियो में thanks for watching this video